और यहाँ पानी ऐड करना है तो एक से डेढ़ गिलास, एक गिलास तक पानी ऐड कर दीजिएगा, क्योंकि आलू जो है, आलू का मसाला बहुत जल्दी सूख जाता है तो इसको ज़्यादा सुखाना नहीं है हमको, हल्का सा गीला रहता है तो फैलाने में आसानी होती है। तो मैंने इसमें लगभग एक गिलास धीरे धीरे करके पानी ऐड कर दिया है और यहीं काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे कलर के लिए। तीखा पसंद है तो आप तीखी मिर्च ऐड कर, अब इसको फटाफट फ्राई कर लेना है। दो या तीन मिनट लगता है ये सारी प्रोसेस में और बहुत जल्दी हो जाता है। इसका जो मसाला है बहुत टेस्टी लगता है। बारीक कटी हुई हरी धनिया ऐड करना है, इसको मिक्स करना है। अब इस मसाले को हल्का सा हम टेस्ट कर लेते हैं और नमक वगैरह चेक कर लेंगे और बिल्कुल परफेक्ट मसाले का टेस्ट है। इसको अब साइड से रखते हैं और एक साउथ इंडियन चटनी बनाने की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। वो चटनी बहुत टेस्टी लगती है। अगर आपने वो चटनी बना ली ना, मतलब ये वाली चटनी बना ली ना, तो आपको सांभर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना अच्छा टेस्ट होता है इसका। तो यहाँ मैंने एक पैन में तेल गर्म किया है जो कि सरसों का तेल है। यहीं थोड़ा सा उड़द की दाल और चना की दाल ऐड किया है, करी पत्ता ऐड किया है और सूखी हुई लाल मिर्च ऐड करना है। अगर आपको तीखा पसंद नहीं है तो आप यहाँ काश्मीरी लाल मिर्च ऐड करिएगा। बस इसको हल्का सा पका लेना है तेल में, दाल जो है अच्छे से पक जाए और यहीं प्याज, थोड़ी सी कच्चा नारियल और एक टमाटर ऐड कर देना है और अब इनको पका लेना है, हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है। नमक ऐड कर देंगे इसी में। यहाँ थोड़ी सी मैंने हरी धनिया की डंठल ऐड कर दी है और इसी में थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे इसको हल्का सा सॉफ्ट होने के लिए। और जैसे ही थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है ना तो गैस को बंद करके इसको ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद एक जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। यहाँ हम Batter भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए Batter भी हमारा फर्मेंट हो चुका है। ये देखिए तो सुबह का टाइम है और सुबह मैं नाश्ते में ये डोसा बना रही हूँ तो ये अच्छे से फर्मेंट हो गया है। ये देखिए और बहुत बढ़िया इसमें बबल्स आ रहे हैं। नमक बस ऐड करना है इसमें स्वाद अनुसार और बस इसको अच्छे से फेंट लेना है, अच्छे से फेंटना है इसको। ये देखिए और इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा देती हूँ, बिल्कुल इस तरीके से हो। ये देखिए जैसे ही चम्मच से गिरा रहे हैं ना तो एक धार में इसका Batter गिरना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से। तो ये डोसा बनाने के लिए Batter तो रेडी हो गया है। अभी हम इसको साइड से रखते हैं और चटनी की भी प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने जार में ट्रांसफ़र कर लिया, थोड़ी सी भिंगोई हुई इमली ऐड की है और हल्का सा पानी ऐड करके पीस लेना है। अब आप चाहो तो इसमें तड़का लगा सकते हैं, लेकिन चलिए मैं इसको पैन में ही इसका तड़का लगाती हूँ। तो थोड़ा सा तेल ऐड किया है, रिफाइंड ऑयल है यहाँ, और थोड़ा सा राई ऐड किया, जीरा ऐड किया, करी पत्ता ऐड किया है। और बस ये चटनी को ट्रांसफ़र करके इसका आ, मतलब हल्का सा तड़का इस तरीके से लगा लेना है, या आप किसी बर्तन में ही डायरेक्ट लगा लीजिए। और थोड़ा सा मैंने जार धुल के इसमें पानी भी ऐड किया है। ये देखिए अब ये चटनी में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, चटनी भी बन के रेडी हो गई। और इसका जो टेस्ट है ना, आप किसी भी डिश के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो इसको ट्रांसफ़र करके साइड से रख देते हैं और फिर हम डोसा बनाते हैं। तो सारी प्रोसेस step-by-step करेंगे ना तो बहुत जल्दी हो जाता है। यहाँ मैंने डोसा पैन लिया है और इसमें हल्का सा तेल डाल के गर्म करने के लिए रख दिया था। अब क्या करना है, थोड़ा सा प्याज लेके इसको स्प्रेड कर देना है।
अब इसका पूरा तेल किसी गीले कपड़े से, सूखे कपड़े से साफ़ कर देना है और फिर Batter डालेंगे। तो एक पहले plain डोसा, पहला डोसा है तो इसलिए प्लेन बना के देख लेते हैं कि कितना कुरकुरा बनता है और पैन से निकल आता है कि नहीं। तो एक बार आप सादा डोसा बना के इस तरीके से चेक कर लीजिएगा, पैन को रेडी कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार होता है कि जब हम पहला और दूसरा डोसा बनाते हैं ना तो ख़राब हो जाता है, लेकिन जब मैं बनाती हूँ ना तो बिल्कुल परफेक्ट डोसे बन के रेडी होते हैं। ये देखिए पहला डोसा भी बिल्कुल इसी तरीके से बना है, बिल्कुल देखिए पैन से अलग होने लगा है। इसकी रेडनेस देखिए, ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, बिल्कुल पतला सा डोसा बना है। अब चलिए हम बनाते हैं यहाँ पनीर मसाला डोसा और फिर इसके बाद बनाएंगे sezwan dosa. तो मैं आपको दोनों की प्रोसेस आगे दिखा देती हूँ, इसलिए आगे वीडियो ज़रूर देखिएगा। और मैं आपको दिखाऊंगी कि ये मतलब डोसा इतना कुरकुरा कैसे बना है। ये देखिए इसको कितना पकाना है, किस तरीके से पकाना है। तो डोसे का Batter मैंने फैलाया, ऊपर से थोड़ा सा तेल ऐड करेंगे। और जब आप डोसे को पकाते हैं ना तो पैन को इस तरीके से घुमाते जाइएगा, क्योंकि इसमें जो गैस की फ्लेम है ना वो बराबर लगनी चाहिए। इसी तरीके से जैसे जैसे ये ड्राई होगा ना तो पैन छोड़ता जाता है। तो ये देखिए बिल्कुल रेडनेस आ गई है। अब यहाँ हम मसाला लगाएंगे जो हमने आलू का मसाला बनाया था। तो ये वाला जो डोसा है मतलब पनीर मसाला डोसा है, इसमें जो मसाले की क्वांटिटी है उसको ज़्यादा रखना है। तो इसमें मैंने मसाला फैलाया है और ऊपर से थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज ऐड किया है, बारीक कटी हुई थोड़ी सी धनिया ऐड की है। और इसी के ऊपर से अब पनीर को कद्दूकस कर देना है। तो आपको जितना पनीर पसंद है ना आप उतना पनीर इसमें कद्दूकस कर सकते हैं। ये देखिए तो यहाँ पनीर कद्दूकस करना है, ऊपर से थोड़ा सा सांभर मसाला स्प्रिंकल किया है और ऊपर से मैंने कुटी हुई लाल मिर्च ऐड कर दी है। और ये देखिए ये हमारा पनीर मसाला डोसा बनके रेडी हो गया, जो कि बहुत कुरकुरा बना है, आपको दिख ही रहा होगा, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है। ये देखिए इस तरीके से गर्मा गर्म अगर डोसे मिल जाए ना तो मज़ा आ जाता है खाने में। तो इतना कुरकुरा डोसा घर पे तो नहीं बन पाता सबसे, लेकिन अगर आप इसी तरीके से बनाएंगे ना तो ज़रूर बनेगा। अगर बनता है ना तो आप एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मुझे। तो अब हम ये वाला जो डोसा बना रहे हैं वो sezwan dosa है। तो इसमें मैंने क्या-क्या ऐड किया है और इसका जो टेस्ट है ना पिज़्ज़ा से कम नहीं लगता। अगर आप पिज़्ज़ा लवर है ना तो ज़रूर आपको बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ मैंने सेजवान चटनी लगाई है और ऊपर से थोड़ा सा मायोनीज ऐड करेंगे, उसको भी इस तरीके से फैला देना है। और आप टेस्ट के लिए हल्का सा आलू का मसाला लगा सकते हैं। अगर आपने आलू का मसाला नहीं तैयार किया ना तो आप उसको स्किप कर दीजिएगा। और यहाँ जाएगा थोड़ा सा शिमला मिर्च और यहीं थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज। स्वीट कॉर्न का सीज़न है, स्वीट कॉर्न होंगे ही सबके घर में, अगर नहीं है तो आप स्किप कर दीजिए। और यहाँ जाएगा अपनी मन चाही, मतलब जितना आपको पसंद है उतना आप इसमें चीज़ ऐड कर दीजिए। तो मैंने थोड़ा कम ही ऐड किया है। और यहाँ थोड़ा सा पिज़्ज़ा हब्स जाएगा, चिली फ्लेक्स ऐड किया है।
और इस तरीके से इसको हल्का सा पका लेना, इतना कि चीज़ जो है वो मेल्ट हो जाए और अच्छे से कुरकुरापन आ जाए इसमें। ये देखिए बिल्कुल मतलब धीरे धीरे इसमें रेडनेस आ रही है, बहुत कुरकुरा होता जा रहा है। तो अब हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए तो ये हमारा sezwan dosa भी बनके रेडी हो गया है। तो मैं आपको इसको सर्व करके दिखा देती हूँ। और ये हमारे दोनों डोसे बन गए और ये मेरे ढेर सारे मैंने ये मसाले डोसे भी बनाए हैं, जो कि पनीर मसाला डोसा है। और इसका देखिए कुरकुरापन बहुत ज़्यादा कुरकुरा है ये, और पता है इसका कुरकुरापन काफ़ी देर तक रहता है। तो बारिश का सीज़न है तो थोड़ी सी जो पहले के जो मैंने डोसे बना के रखे थे वो थोड़ी सहला गए हैं, लेकिन जो मैंने अभी दो तीन डोसे बनाए ना वो बिल्कुल कुरकुरे हैं। तो ये देखिए गर्मा गर्म इन डोसों को सर्व करना है। तो ये मेरी साउथ इंडियन थाली तैयार हो गई है, जो कि बिल्कुल मैंने रेस्टोरेंट तरीके से सर्व किया है। तो आप भी ट्राई करिएगा, अगर पसंद आए ना तो एक बार लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.